हालो स्टूडेंट्स आज आपड़े एक्सिग्रिमेंट नंबर टू जो वाना छे जे छे सीरीज अने पैरलोई सर्कित तो पहले इनी फियर स्टार्ट करशू अने छिले प्रेक्टिकल वर्ट्यूल एर्णी अने परफॉर्म करशू चलो तो स्टार्ट करदें हेलो स्टूडेंट्स आज आपड़े वाद करवाना छे सीरीज सर्कित अने वोल्टेज डिवीजन डूल देशे तो सीरीज सर्कित कौने केवाई छे एना इनी फॉर्मिला करिदे होई छे सीरीज सर्कित जारे आपड़े ली होई त्यारे सॉल करिदे करू अने जो तमारे प् तो शर्वात कर यह शीरीज सर्कीट थी तो सीरीज सर्कीट को लेके वाई ज्यारे बे अथवा बे करता वधारे एलिमेंट छे यह यह थामें बैक टू बैक कनेक करो छो यह अपड़े सीरीज सर्कीट कहिए चे बेक टू बेक इटले अहिना में बे रेजिस्टन्स लिदा चे आयर R1 रेजिस्टन्स ना टर्मिनल ना में नाम आपिया चे 1 अने 2 येवीज दिते बीजो रेजिस्टन्स लिदा चे R2 जेना टर्मिनल नाम आपिया चे 1 अने 2 जयारे उं पहला रेजिस्टन्स ना second terminal ने वीजा रेजिस्टन्स ना first terminal साथे कनेक करीष करिष रखी हो अणने जे मने PATH होँआ शब्त है तो तमें यूँ कई शको कि मैं circuit solve करी ले भी शेए तो अलग-अलग टाइप नी circuit जम्पे series circuit, parallel circuit, star, delta circuit आपने आपी होई और आपने ये solve करी शक्किये क्या रहे जारे तमें बद्धी method apply करी और ये ये वोल्टेज करेंट आने resistance सोधी ले तो आजे आपने series circuit मां कई दी के voltage करेंट आने resistance त्राण मांथी कोई बे कॉंटिटी आपी हैसे एक कॉंटिटी नहीं आपी होई तो कई रीते एनी सथे deal करसू एना विशे बात करी देरा चे तमें जो ही शको छो के series circuit मां current कोई device कोई पाथ मां divide थतो नथी current नी value starting point उपर ये होई चे age value ending point उपर होई चे current ने flow थावा मांटे विजो कोई path अवेलेबल नथी हो तो current हम में शा एक ज़ पाथ माधी flow थाई चे अने इता माटे एनी value सेम रह चे जे series circuit नी खासियर चे जो series circuit नी formula नी बाद करिये तो बे resistance सीरीज मां connected चे तो धरेक resistance ना अक्रोस मां एनो पोतानो voltage drop थाई चे तो R1 ना अक्रोस मां जे voltage drop थाई चे एने आपड़े V1 कैसू R2 ना अक्रोस मां जे voltage drop थाई एने आपड़े V2 कैसू टोटल voltage ने आपड़े V तरीके उरखिये चे जो ओंस नो नी बाद करिये अन्यों ओंस लो प्रमाणे वों voltage drop फाइंड करू V1 ना across मा अन्य V2 ना across मा तो V1 ना across मा एट सरी R1 ना across मा जे voltage dropped थह से, ये थह से V1 equals to I into R1 ज्यारे resistance 2 ना across मा जे voltage drop थह से V2 एनी formula मनंसे I into R2 अहिềं जो resistance माथी past座ा current में I1 तरिके लाओ रेजिस्टन्स 2 मां खी पास चता करेंट ने i2 लव तो हैंगो कई शकू के i equal to i1 equal to i2 करेंट के करेंट throughout सेम रहाँ चाई DC सरकीट मां voltages नो हम्मेशा summation थाई सीरीज मां इतला माटे हूँ या लखू चू V equal to V1 plus V2 AC सरकीट होई त्यारे तमें यहनो वेक्टर सम तमारे करो पड़े वेक्टर सम अपड़े AC सरकीट भनी सु त्यारे वाद करीशू V नीच ग्याए हूँ मुखीस IR V1 नीच ग्याए IR1 अने V2 नीच ग्याए IR2 आ आर छे ए टोटल सरकीट नो रेजिस्टन्स चे करण के आपड़े यहाँ V छे ए टोटल सरकीट नो वोल्टेग भीदो छे इतला माटे I छे ए टोटल सरकीट नो करण अने R छे के टोटल सरकीट नो रेजिस्टन्स I थ्रू आउट कॉंस्टांट रहे छे इतला माटे हूँ इक्वेशन माथी I ने कैंसल करीज तो तमारी पासे जे फाइनल इक्वेशन बंचे रेजिस्टन्स माटे सीरीज सरकीट नो ए थसे R इक्वोल टू R1 प्लस R2 जेतला कण एलिमेंट सीरीज मां कनेक्टेड होत सपोज आनी जीगे बेनी जीगे त्रण रेजिस्टन्स होत सीरीज मां कनेक्टेड तो formula ती ज़ा total resistance R equal to R1 plus R2 plus R3 तो series circuit मा resistance मा हम्मेशा सरवाडो थाई चे अने current throughout same रहे चे अना अपड़ थी जो अपड़े series circuit मा conclusion काड़ी है तो series circuit मा current हम्मेशा same रहे चे voltage चे ए अलग-लग resistance नी अंदर divide थाई चे अने जे total resistance होई छे अखी circuit नूँ ए sum होई छे एनी साथे जितला पन connected resistance होई छे एना इतले के R equal to R1 plus R2 plus जितला पन resistance connected हो एट ना 3 resistance connected होट तो R1 plus R2 plus R3 4 resistance connected होट तो R1 plus R2 plus R3 plus R4 टोटल करेंट नी वाद करिये तो I equal to 10 V upon R जा V total supply voltage चे आर छे ए टोटल सरकित नो resistance चे जो series circuit नी application नी वाद करिये तो आपड़ा भाईरिंग मा fuse जे चे यह हम्मेशा series element तरीके ओड़खाई चे एने series मा connect करवा मा आवे चे एवीज रिते fan नी speed control करवा माटे आपड़े जे regulator यूज़ करिये चे एपड हम्मेशा series माच connect करवा मा आवे चे बे एक्जम्पल ले लिए जेदी तमने series circuit वगारे clear थे जैसे अहिया बे resistance आपए चे बे पोइंट पांच उम्मना जे series मा connected चे जो मारे आणि अक्रोस मा voltage V1 अने V2 सोधू होई तो किविल ते इने follow करे चे साथे साथे तमारे current I पर सोधवानों चे इतले के आए circuit total किकलो current कंजीन कर से जो तमारे total current सोधू होई तो तमने total resistance नी value खबर होई जुए इतला माटे सवथी पहला आपड़े total resistance नी value सोथ्चू सर्कित माटे total resistance नी value R formula आपड़े आगर derive करी चे इप्रमाणे R equal to R1 plus R2 तो total R नी value थसे 5 Ohm I equal to V upon R नी formula माँ जे values आपने खबर चे एतले के voltage नी तस अने resistance नी 5 ये value मुख्षू तो आपने total current नी value खबर पड़ी चे जे थसे 2 MpR V1 नी एतले के जो तमारे voltage सोधो होई तो V1 थसे I into R1 अने V2 थसे I into R2 तो V1 नी value थसे 2 MpR multiply by एनो resistance 2.5 V1 एतले अहीं या 2.5 एतला माटे नीधा छे कारण के आपड़े individual resistance नो 2.5 पाच मोल्ड सेम वे V2 एकोल टू 2.5 पाच मोल्ड सेम वे अलग लग resistance नी value लेए एना पर्थिया पनने total current मोड़ी जैसे total current equal to total voltage divided by total resistance 10 upon 10 एतले 1 MpR जो तमारे V1 नी value सोध भी हसे तो तमने current नी value खबर होगी जैसे I1 into R1 या I1 ए 3 ohm माथी पासता तो करण चे अने I2 ए 7 ohm माथी पासता तो करण चे पंड series circuit मा बनने current सेम अच होई छे एतले आई को I1 को के I2 को 3 ohm नी value सेम अच चे तो यह जी तमने V1 ना अक्रोस नो voltage माड़ी जैसे 1 into 3 equal to 3 volt और V2 नी value माड़ी जैसे 1 into 7 equal to 7 volt series circuit माटे खास मार कर जो कि जे resistance नी value वधारे हसे एना अक्रोस मा voltage ड्रॉप वधारे जैसे आई circuit मा बनने resistance माथी 7 ohm नी value वधारे जैसे इतला माटे एना अक्रोस मा voltage ड्रॉप वधारे जैसे बनने resistance नी value 2.5 छे एकले के सेम छे इतला माटे बनने नी अंदर जी voltage ड्रॉप थव एपण सेम छे 3G x circuit ले लिए करण के अमुक student ना मगज मा impression एवी पड़ी जाई छे के series circuit एकला हुम्मेशा आवी रिते एक लाइन मा जोडेला resistance तो आ circuit पन series छे भले तमने connection आवी रिते आप्यों छे करण के आमाथी पास थानारों करण्ट छे एनी value बदलावानी नथी ए करण्ट नी value सेम रहे छे करण के करण्ट पासे विज़ो कोई alternate path अवेलेबल नखी तो आने पन आपड़े series circuit केशू अनी अंदर पन सेम मेथड थी example solve थासे कि पल्ला टोटल आर नी value सोख थी टोटल आर इकोल टो आर वन प्लस आर टू एकले चार प्लस छे दस ओम थासे टोटल करण्ट I equal to V upon R voltage नी value V साफी छे रेजिस्टन्स 10 छे करण्ट नी value 2A थाई जेसे I equal to I1 equal to I2 करण्ट के करण्ट चेंज थावानो नथी V1 नी value सोध्य होई तो current multiply by resistance तो 2A करण्ट चारों पहल्ला नो रेजिस्टन्स छे तो 8V ट्रॉक थासे पहला resistance ना अक्रोस मा ये वीज रिते है वीटू ना अक्रोस मा बार गोल्ट ड्रॉक थासे जे बिजा resistance ना अक्रोस voltage ड्रॉक थासे यहां पंदा में मार्क करी होई तो 6 ओम रेजिस्टन्स नी वैल्यू वदारे छे गंपेर टू चारों एकले एना अक्रॉस मां ये वल्टेज ड्रॉप थसे एक वदारे थसे हवे बात करी है कि वोल्टेज डिवीजन डूल नी तो वोल्टेज डिवीजन डूल हम्मेशा सीरीज सर्कीट मार्टेज यूज थाई चें voltage division rule तो तमारे एक मिठनी अंदर कोई एक resistance ने जो voltage शोधू है तो तम्हें यहना माटे यूज करी शको चो इटले मारे जो V1 नी value शोधू है तो यहना माटे आ रोल नो यूज करी शको चो आमाँ खासियत ए छे कि जो तमने current नी value ने खबर हा तो पंट तम्हें current नी value शोधिया वगर direct voltage division नो डूल यूज करी आने resistance ना अक्रोस नो voltage शोधी शको चो के भी रित है? voltage division rule टाम करे चे एन इक्वेशन सूँ चे एड वी voltage division rule यहों कह चे कि जे ब्रांच नो voltage तमारे सोधू हो सपोज के यहां मारे V1 नो voltage सोधो चे एटले के चारों ना अक्रोस नो voltage सोधो चे तो V1 नो voltage सोधो माटे तम्हें जे formula यूज कर सो यह लक्षो तम्हें सेम ब्रांच नो resistance R1 divided by total resistance of the circuit एटले के आब यह resistance चे तो R1 प्लस R2 multiply by total supply voltage Vs यह बीज रिते यह आपने calculation मन साधे साधे करी लिए तो V1 करी रिते मरसे मने तो 4 ओं divided by 4 वत्ता 6 total resistance multiply by total voltage 10 तो यह तमने जे value मढ़ी यह 4 वोल्ट मढ़ी जेश तो मैं आगड़ जे series circuit में आपने method करी यह method नी अंदर disadvantage A हतो कि तमारे current नी value सोधी पड़ आ case नी अंदर तमारे current नी value सोध्वानी जरूर मती तमने direct V1 अने V2 मढ़ी जेश same way जो मारे V2 ना across ना voltage सोध्वा होए तो जेना across ना voltage सोध्वा होए energy resistance यह यहाँ उसे 6 divided by total resistance तो 4 बत्ता 6 multiply by total voltage तो थसे 10 वोल्ट तो 6 भागया 10 गुन्या 10 तो total voltage across V2 इस 6 वोल्ट तो आवी रिते तमें voltage division डूल नी मदद थी कोई पड़ ब्रांच ना series मा जे branches connected छे एना across नो voltage सोध्वा होए जो तो आवारे चोथा ना across नो voltage सोध्वो छे तो यहाँ लखिस V4 equal to जे ब्रांच नो voltage सोध्वो छे ए रेजिस्टन्स R4 divided by total resistance multiply by Vs अपड़े एक लए लिए कि जो तमने यहाँ चार resistance आपया छे series मा connected अने एमा थी तमारे खाली 2 ohm एटले क्या जे त्री जो resistance छे एना across नो voltage सोध्वो छे तो तमें सुख कर सो तो जे ब्रांच ना across नो voltage सोध्वो छे एनो resistance लख सो एटले के 2 divided by total resistance लख सो एटले के 2 plus 4 plus 2 plus 2 multiply by total supply voltage जे total supply voltage छे जे वी स्कुल तो बे भाग्या 10 गुणिया 20 तो 4 गुण तो आर equivalent सोध्या वगर current सोध्या वगर डाइरेक्ट सीरीस सर्किट माँ तमें voltage division लूज नो यूज करी आने voltage नी value जे ए सोधी शकुल जो तमने आवी कोई ब्रांच आपी हो है कि जे माँ तमें बे पॉइंट वच्चे नो डिफरेंस खबर हो ये तले कहीं है चार वोल्ट छे आ ग्राउंड चे टेनो वोल्टेज जीरो तो आट सर्किट नो टोटल वोल्टेज छे ये आपी हो छे चार वोल्ट अन्ने तमारे वन ओम के टू ओम ना अक्रोस मा जो value सोध्यू है वोल्टेग ये तले के 2 प्लस 1 मल्टिप्लाई बाइ टोटल सप्लाई वोल्टेज ये तले के 4 तो तमने ये वीटू नी value मड़ी ये से 2 बाइ 3 इन्टू 4 ये तले के 2.66 वोल्ट तो आवी रिते तमें वोल्टेज डिवीजन नो रूल सीरीज सर्किट नी अंदर करी equivalent resistance के करन्ट सुध शको तो आशा राखो चू के तमने आजनो जे लेक्चर छे ए गम्यों होसे अने माथी के 9 जानवा वड़ी होसे तो कंक्लूजन करिए सीरीज सर्किट अने वोल्टेज डिवीजन डूल नो तो सीरीज सर्किट नी अंदर करन्ट हम्मेशा सेम रहे छे voltage डिवैड ठाई छे अने टोटल रेजिस्टन्स चे ए बधाच कनेक्टेड रेजिस्टन्स नो सम होई छे voltage डिवीजन डूल एपलाई थाई छे सीरीज सर्किट उपर अने एनू मेन का फुल्पन ब्रांच अक्रोस वोल्टेज शुद्वान होई छे है छे बाद करवानाचे पैरलल सरकिट विषय पैरलल सरकिट कौने कह वा योई छे पैरललसर्किट नी फ्रमीला कहिते डिरेव कर तो था पैरललसर्किट नाबने इस्ड एग्जांपल कहिते सौल्ड करवा यह आपड़े आजना लेक्च Emperor मा जो योवानाचाहिद सुथी पल्दा वाद करिये पैरलल सर्किट कौने के बन तो ज्यारे पण कुल पण बे रेजिस्टन्स नरो कहिंजा में बे रेजिस्टन्स दिधा चे R1 ने R2 ने बन्ने ना टर्मिनल ने में नाम आपया चे 1 ने 2 तो ज्यारे पण बे रेजिस्टन्स ना बेला टर्मिनल तमें साथे कनेक करो अने बन्ने ना बीचा टर्मिनल तमें साथे कनेक करो त्यारे जे सर्किट बने चे आपड़े ये पैरलल सर्किट कहिए चे अहिया में R1 ने R2 ना बन्ने ना एक नमबर ना छेडाने साथे कनेक करया चाए बन्ने ना बे नमबर ना छेडाने साथे कनेक करया चाए तो आ एक पैरलल सर्कित था सर्कित उपड़ थी तम्हें अबज़र्व करी शक्व चो के अहीं आ करंट ने फ्लो थाओं माटे बे अलग अलग पात चाए तो करेंट ने फ्लो थावा माटे अलग अलग बात छे इतले पैरलल सरकीट मां करेंट हम्मेशा डिवाइट थाई जो वोल्टेज नी बात करिये तो तम्हें जो ही शकोचो के पॉजिटिव टर्मिनल छे ये बनने रेजिस्टन्स साथे कनेक्टेर छे नेगेटिव एना बीजा इतले जे वोल्टेज नी वैल्यू छे ए थ्रू आउट बनने रेजिस्टन्स ना अक्रोस मां सेम रहे चे तो पैरलल सरकीट मां बोल्टेज नी वैल्यू डिवाइट थाई जे चे आज सरकीट में तम्हें आभी दीते पॉज गोड फिशर को जो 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 आरवन ने रट जो एक्वेशन नी वाद करिये तो बोल्टेज जे छे ये दरिक ब्रांच ना अक्रोस मा पैरलल मा जिकली पन ब्रांच होए येना अक्रोस मा सेम रहवाथी वुँँ या कई छकू के करंट नो सरवाड़ो थासे येटले के चे टोटल करंट आई छे ये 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 बे पार्ट मा जाउ तो लखी शकू के I equal to I1 plus I2 आई नी वेल्यू मुक्री तो I equal to सु थासे टोटल वोल्टेज वी डिवाड़ो थासे ये ये टोटल डेजिस्टन्स आर आई वन नी वेल्यू थासे V अपन आरवल, I2 नी वेल्यू थासे V अपन आरटू पैरलल मां वोल्टेज सेम रहव थी तो वी नी वेल्डियू चे यहने गैंसल करी शकीश तो फर्मिला बनद से 1 upon R equal to 1 upon R1 plus 1 upon R2 जहां R ए total resistance चे R1 ए फ़ली ब्रांच नो resistance चे R2 second branch नो resistance चे आवी रिते गम्मे एकली branch parallel मा connect थाई भई तमे एना माटे ए आखी सर्कीट माटे total resistance सुधी शको चो आँ फर्मिला नो यूज करी ले 1 upon R equal to 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3 आने continue त्रण ब्रांच असे तो 1 upon R3 सुधी फर्मिला बनचे चार ब्रांच असे तो 1 upon 4 इवी ज रिते तमे टोटल resistance नी value आँ फर्मिला नी वद थी सोधी शकोर जो बे resistance तमने parallel माँ आपया होई तो एना माटे एक short method छे याद राखवा माटे तो तमारे total equivalent resistance उधो होई otherwise 3, 4, 5 resistance तमने आपया होई तो टोटल equivalent resistance होजवा माटे हम्मेशा तमारे 1 upon R equal to आ फर्मिला नो यूज करवानो भैसे जो parallel circuit माटे आपले अटला discussion उपर थी conclusion काड़िये तो parallel circuit नी अंदर voltage हम्मेशा constant रहे चे एनी application गोई है तो आपनू जे household नू connection घर नू connection होई चे यह हम्मेशा बद्धाज equipment parallel मा connect करवा माँ आवे चे current के आपड़ा बद्धाज equipment होई चे यह बसो 30V पर rated थेला होई चे current जी छे ए डिवाइट थाई चे अने equivalent resistance नी जे formula चे ए 1 upon R equal to 1 upon R1 plus 1 upon R2 ए वी रिते तमें equivalent resistance सोधी शोखे एक्जांपल जोई सो तो तमने भदरे ख्यालाव से यह तमें जोओ जोओ के त्रण resistance छे ए पैरनल मा connect थेला चे अने मारे I1, I2 अने I3 नी value सोधवानी चे प्लस टोटल करेंट नी value पन सोधवानी चे जो मारे तो 1 upon R equal to आ 3 value में सरवाड़ो तो तमने ख्याल आवसे के R नी value जे आपड़े सोधी यह आवी 1 ohm यह खासिया ए रागजो के तमें जयर्या 1 upon करेंए करो छो अने जे सरवाड़ो आवसे तो घणा स्टूडेंटे भी भूल करेंचे के डाइरेक यह जे value आवे एने ज आर नी value करेंचे अने इटला माट्या 1 upon R डावी साइड लखू पर जरूरी जे जेदी करेंए भूल ला थे तो अहिए 1 upon R equal to 1 छे तो आर नी value 1 divided by 1 करेंए 1 ohm आवी जे तो आएक वस्तू खासिया रागजो के आनो सरवाड़ो करी यह जे डाइरेक आर नी value एने करें आले था आ फॉर्मिला 1 upon R माट्या एकले तमारे जे यह अंसर आवसे यहने 1 वाड़े डिवाइड करो पड़से त्यारे तमने final R नी value वाड़से अवे total current I equal to total voltage V divided by total resistance R, total voltage छे 10, resistance 7, total current J flow छे एनी value आवसे 10 ampere, इवी जरीते I1 नी value नी बाद करियो, तो I1 equal to V upon R1, total voltage छे 10 volt, resistance छे 4 ohm, तो I1, हाँ 4 ohm ना अक्रोस मां जे current flow थासे, यह 1.5 ampere असे, I2 नी value V upon R2, दस ना छेट मां 4, 2.5 ampere, I3 equal to V upon R3, तमने answer मढ़ी जे 5 ampere, आमा पन जो तमें mark करो, तो series circuit मा पड़े यह मार्क करीएगे, कि जे पन resistance नी value वधारे होई, यहना अक्रोस मां voltage drop वधारे थ जे जारे parallel circuit मां जे resistance नी value वची होई, एना अक्रोस मां सवथी वधारे current flow थाँ, आ तरणे-तरण resistance मां बेयोम नी value सवथी वची शे, इतला माटे बेयोम मां थी पास थातो जे current चे यह 5 ampere, series ने parallel circuit नी theory जुयाँ पर चे, हवे आपणे experiment परफॉर्म करवानों छे, इतले कि जे पन theory मां आपणे सिख्या चे, series ने parallel circuit भी शे, यहने आपणे verify करवानों छे, तो verify करवा मां आटे हुँ, फरी थी virtual lab लाइज, virtual lab जे छे, एन्यों id यहां में उपण लखेलू छे, vlabs.iitkgp.ernet.inbeexperiment4 slash index.html hash, तो आँ id उपणे तमारे लिते, जीपन experiment छे, यह verify करी शको जो, साथे साथे perform पड करी शको, चलो तो आपने simulation उपन करी लईए, तो त्यारे हो simulation उपन करी अन्य समथी पहले आपने practical perform कर सू, resistance in series, तो resistance in series वाडो, डाइग्राम उपन धेगो, यहां दमें जो इशको चो कि बे resistance छे, ए सीरीज माँ छे, बनने ना अक्रोस को voltage मापपा माटे आपने इनी parallel माँ एक voltmeter मुख्यू छे, अने current measure करवा माटे आपने 8 meter मुख्यू छे, यहां रेजिस्टन्स जे छे, रेजिस्टन्स वन नी वैल्यू सपोर्ज राखू छे, तैनों, रेजिस्टन्स टू नी वैल्यू राखू छे, तैनों, यहां 10 अने 10 बनने सीरीज माँ छे, तो voltage नी वैल्यू जे राखवानी छे, आपने यहने पड 10 volt राखी लेगू, तो हवे, जे सीचुएशन छे, सर्कीट नी एसू छे, के voltage नी वैल्यू आपने राखी छे 10, resistance रेजिस्टन्स आरवन नी वैल्यू छे 10, रेजिस्टन्स नी वैल्यू छे 10, तो मने ख्यालत छे के सीरीज सर्कीट माँ टोटल रेजिस्टन्स इक्वल टू, रेजिस्टन्स खबर होई तो मैं टोटल करेंट सोधी शक्सों, गुल्टेज खबर होई तो, आपने वोल्टेज पर खबर छे, 10 ओम, टोटल रेजिस्टन्स खबर जे 20 ओम, तो करेंट नी वैल्यू आभी जुए, करें चिछे पॉइंट पाच आनि आपणने यह इपड़ ख्याल चें कि आपको अपने जे रिजीस्टेंस आपए च एक किलो उम्मा चे तरह आपणड़ करेंट आ वे तो आपने मानी शक्किये के आपने जे सीरीस सर्किट बनावी जे बराबर जे तो यह तमें इमीतल में इं हावे फरीती ये ज़िस्ट्व्स्तू verdadeर्वा माटे हूं रिजिस्टन्स ऑल्यूर?... 25 नी म करिएथर हो तो रिजिस्टन्स श्री एल्यूर् हो अल्टों 15 नी बंने रेजिस्टन्स टंस कि इस्टन्स हम जो ई हम्डों 15 नी 70 tent यह जोसे R1 15, R2 15, एकले टोटल रेजिस्टंस 15 वज्ता 15 30, करेंट नी वेल्यू आभी जुए 10 भग्या 30, एकले के 0.333, तो यह तमारा करेंट नी वेल्यू अपड़े चेक करी लेए मीटर मा एक डी दिखाड़े छे के नहीं, तो 0.333 वेल्यू दिखाड़े छे, नो मतलब के आपड़े जे सीरीज सर्किट ना कंसेप्ट जो ही रहा छे, एक प्रॉपर छे, यह एक अर्रेंजमेंट भी जीट नथी आप ही, जेचे वोल्टेज मेजर करवानी, जो तम्हें वोल्टेज अक्रोस रेजिस्टन्स 1 और वोल्टेज अक्रोस रेजिस्टन्स 2 मेजर करवा वांता होई, तो वीवन नी वैल्यू थासे, आई इंटू आरवन, एक लेके जो अत्यार नों केस लहिए, तो अत्यार ना केस मां करण्ट नी वैल्यू चे पॉइंट ट्रिपल थी, और वेजिस्टन्स नी वैल्यू चे पंदर, तो एनो आंसर जे आउसे, एक तरसे, पंदर गुणिया ट्रिपल थी, तो पंदर, मुल्टिप्लाइब बाई, पॉइंट, ट्रिपल थी, तो चार पंदर नाउ आउसे, पांच, तो वीवन नों अंसर आवे हो, पांच वोल्ट, सेम रीथे, वीटू वोल्टेज अक्रोस रिजिस्टन्स टू, एनी वैल्यू आउसे, करन्ट इंजू रिजिस्टन्स टू, तो एपन पॉइंट पॉइंट प्रिपल थी, मल्टिप्लाइबाइ पंदर, तो आजे टोटल दस वोल्ट छे, यह माथी पांच वोल्ट आ रिजिस्टन्स ना अक्रोस मा, आने पांच वोल्ट आ रिजिस्टन्स ना अक्रोस मा, ड्रॉप ठाई गया, तो रिजिस्टंस जहरे पन रिजिस्टंस दी बे Rank डिजिस्टंस शीरिज मा हुए दो रिखेस्टंस शीरिज मा हुए तो बनने रोकोस मा जी वोल्टेज रोट के करें ये पर current time आम्हें करी हीचे कहो आपड़े current fine करी अने वैरीफाइक पर te pas करी हुआ جूछ आनि साथे series नो practical जेचे हैं आपड़ो complete here हवे आपड़े practical parallel circuit ना practical तरफ आगार वेच Chemical तो parallel circuit माजटे new back J and ome slow for resistance in parallel तो यह आपने बे रेजिस्टेंस पैरलल मा कनेक्शन आप याँ चे बन अपर उसदों वोल्टेज मेज़र करवा माथे आपने वोल्ट मीटर लगाड़ी। DC सप्लाइ यहाँ आप यहाँ चे अनन करेंट मेजर करवा माथे एमीटर लगाड़ी। वह यहां थी वह DC voltage नी value पल्ला सेट करीज तो DC voltage नी value राकुचो 10V रेजिस्टंस नी value जारे सेट करवानी आवे तियारे खास एक वस्ता अपने ध्यान रखेशू के पहलो रेजिस्टंस जी आपिऊ छे एनी value ओम मा आपी जारे बीजो रेजिस्टंस छे एनी value किलो ओम मा चे तो घणिवार एक्जम्पल मा भी आप प्रेक्टिकल तरीका पूस कि पहलो रेजिस्टंस ओम मा चे आने बीजो किलो ओम मा चे तो कई रीते आपड़े एने solve करीशू जो तमारे ब्लेंक कनेक्शन ने आखुक कनेक्शन पर लेदीच करूँ हो है तो यहां फेसिलीटी आपि लीच छे ओम्सलो रेजिस्टंस इन पैरलल रेजिस्टंस इन पै दिलेंए एन्या भूल देगे जा सटमाइं माथि इस्टंस इस्टंस माति घुस्टंस पैरलल त्यांति बोल्ड मीटर पैरलल माचे ऩोडल मीजिस्टंस चरी दीजिस्टंस माथि तो 10% पासरी वालो मात प्रेया तो स्यू स्टों अम स्टों है तो रिजिस्टैन्स ऐंगे वालू आपञे सेट करिए ओमँ हजार हों आने यह की वाली आपके एक हिडिया किव सीवीरी के ऐनी तो तो हथार हजार हजार OM न वे resistance parallel माचे तो equivalent resistance केत्लो हख हर जो हजा है resistance equivalent एक्यूवालेंट א। डिवाईद-वaimer कर्क हкивानि टू हजार co 겪्सव हं새 तो R एदिस्टेंस वेल्डियौ आउट से पान्सो ओम हावे आपने I equal to V by R, तो वोल्टेज छे तमारा 10 आने A छे 500, एथले थे जैसे एक भाग्या 50, तो एक भाग्या 50 एथले थासे 0.02 आपने MpR मां कनवाट कर देए, तो इसे 20 MpR, तो जोई है कि आपनो एडलो answer दिखाने चे, हाँ, 20 MpR answer दिखाने चे, कारण के, करण चे मिलिम्पेर मां चे, तो यह एए रिदिन ने, अबर पैरलल कनेक्षिन पड़ वेरिफाई करी लिदू करूं इपन जो पैरलल कनेक्षिन करी है तो इसे आंसर लाब वा इपन जो लिदू तुम्हें अलगलग रेजिस्टंस नी वेल्यू लई लई और आनने कैल्क्युलेट करी और पोटा ना आंसर वेरिफाई करी शबचे होग के तमने आ ओम स्लोना प्रेक्टिकल अनने थीरी बनने वस्तों ख्यालावी को होगा से अने तमया वर्चियोल लेब नी साइट कि जे बद्द स्टुडेंट मां ते फ्री बनावा मावी चाहिए तियां जाहिए अने बद्दरे एक्स्प्रेमेंट करें अने तमारू नॉलेज बदाशा थेंक यू सोबच